Instagram की स्टोरी म्यूजिक के साथ सेव करनी है तो चलिए मैं आपको बता दूं कि आप कैसे कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, आपको कोई थर्ड पार्टी ऐप या वेबसाइट में जाने की जरूरत नहीं है, ऐप डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, आप अपने इंस्टाग्राम से ही कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको अपना इंस्टाग्राम ओपन कर लेना है। इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद आपको चले जाना है आप जहाँ पर स्टोरी लगाते हैं। तो चलिए स्वाइप कर लेते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको कोई भी एक वीडियो या फोटो चूज़ कर लेनी है स्टोरी में लगाने के लिए। तो चलिए चूज़ कर लेता हूँ। जैसे कि मैं इसी फोटो को चूज़ कर लेता हूँ। ये देख सकते हैं मैंने इस फोटो को चूज़ कर लिया है। ये मेरा इस वीडियो का ही थंबनेल होने वाला है। तो चलिए मैंने इसको चूज़ कर लिया। अभी आपको यहाँ पर म्यूजिक चूज़ कर लेना है जैसे आप करते हैं। तो चलिए मैं फटाफट कर लेता हूँ। अभी आप इसे जैसे साइड करते हैं साइड कर लीजिए। देखिए मैं साइड कर रहा हूँ, मैं डिलीट नहीं कर रहा हूँ। देखिए मैं साइड कर दे रहा हूँ सिर्फ, तो साइड कर लीजिए। ये सब कर लेने के बाद आपको ऊपर दिख रहा होगा राइट साइड के टॉप राइट कॉर्नर पर थ्री डॉटेड लाइन यानी कि तीन बिंदी, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखेगा सेव, तो आपको सेव पर क्लिक कर देना है। देखिए प्रोसेसिंग, तो प्रोसेसिंग हो रहा है यानी कि सेव हो रहा है। जैसे कि आपने देखा वीडियो मेरे फोन पर सेव हो चुका है, यानी कि ये स्टोरी मेरे फोन पर सेव हो चुकी है। तो अभी आपको इस स्टोरी को पोस्ट करने की जरूरत नहीं है, आप इसे डिस्कार्ड कर दीजिए, यानी कि आप स्टोरी को बैक कर दीजिए, आपको स्टोरी लगाने की जरूरत नहीं है। तो चलिए डिस्कार्ड करते हैं। अभी आपको यहाँ से बैक चले आना है। बैक चले आने के बाद अभी आपको चले जाना है इंस्टाग्राम के मैसेज सेक्शन पर, जहाँ पर आप मैसेज करते हैं। तो चलिए स्वाइप कर लेते हैं। अभी यहाँ पर आपको ऊपर में देखिए सर्च दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करके अपना यहाँ पर यूज़र नेम या अपना नाम सर्च कर लीजिए। देख सकते हैं मेरा यूज़र नेम आ चुका है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है, अपने ही नाम को सर्च करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं नीचे दिख रहा होगा मैसेज के साइड पर एक कैमरा का आइकन, इस पर आपको क्लिक करना है। और आपको यहाँ से उस वीडियो को चूज़ कर लेना है या उस फोटो को जिसको आपने सेव किया था थोड़े टाइम पहले। तो चलिए चूज़ कर लेते हैं। जैसे कि देख सकते हैं फिफ्टीन सेकंड का ये, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अभी दिख रहा होगा ऊपर में देखिए एक आइकन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप म्यूजिक सेट करते हैं तो आपको म्यूजिक सेट कर लेना है यहाँ से। तो देखिए म्यूजिक पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ से जो भी म्यूजिक चाहिए आप चूज कर लीजिए। जैसे कि मैं चूज कर लेता हूँ इसे। म्यूजिक चूज कर लेने के बाद आपको जैसे कि पता है आपको डन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए डन पर क्लिक करते हैं। डन पर क्लिक करने के बाद आप इसे हटाना चाहते हो तो आप हटा सकते हैं। तो चलिए मैं हटा देता हूँ। अभी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप, नीचे देखिए स्क्रीन के कीप इन चैट है, इस पर क्लिक करने से व्यू ऑन हो जाता है, फिर से क्लिक करने से अलाउ रिप्लाई हो जाता है। तो आपको इसे कीप इन चैट ही कर देना है अगर अलग पे हुआ है तो। तो चलिए सेंड पर क्लिक करते हैं। सेंड पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आप यहाँ पर सेंडिंग हो रहा है वीडियो। तो चलिए सेंड होने तक मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ थोड़ा, और ये वीडियो आपको ही सेंड होगी क्योंकि आप अपने अकाउंट पर सेंड कर रही हो तो आपको पता ही होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो या आपका फोटो ये सेंड हो चुका है, तो आप इस पर क्लिक करते रहिए अभी, यानी कि टच करते रहिए। टच करने के बाद आपको यहाँ नीचे दिखेगा मोर, तो मोर पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे दिख जाएगा सेव, तो आपको यहाँ से सेव कर लेना है। देखिए वीडियो सेव।
अगर आप किसी फोटो पर म्यूजिक लगाते हो वीडियो जैसा ही बन जाता है, इसलिए दिखाया कि वीडियो सेव। अभी मैं आपको इसे प्ले करके दिखा देता हूँ कि ये म्यूजिक के साथ सेव हुआ कि नहीं। मैं अपने गैलरी पर ले चलता हूँ। आपको यहाँ पर दो वीडियो दिख रहा होगा। आपको तो स्टोरी लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, सिर्फ आपको मैंने कहा था कि आपको सेव करना है, उसके बाद डिस्कार्ड करना। तो वही है दो वीडियो। तो आपको ऐसे इस पर मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ म्यूजिक के साथ सेव हुआ कि नहीं। तो सुन लीजिए, जैसे कि आपने देखा मैंने अपने इंस्टाग्राम की स्टोरी को म्यूजिक के साथ सेव करके दिखाया आपको। तो इसी तरह आप भी कर सकते हैं, बस आपको मैंने जैसे दिखाया वैसे करना है आपको। बहुत ही सिंपल स्टेप्स है। अगर आपको ये करते समय कुछ दिक्कतें आती है तो मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट का जरूर रिप्लाई दूंगा। तो चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।